हलो दोस्तों कैसे हो आपस भी तो दोस्तों आज बिहार प्लिस कॉंस्टिवल के लिए इस पेसर हिस्टरी का एक मॉक टेस्ट लेके आए हुए हैं जिसमें कि 25 कोईशन आपको डिली दिया जाएगा सारे साइलेक्टेट कोईशन हैं आज किस मॉक टेस्ट को आपसे शुरू से जोइन कर सकते हैं अपलिकेसन जाके प्लेश टोर से डाउनलोड करके उसके बाद कलास को जोइन कर सकते हैं आप सभी और फिर्म वीडियो को लाइक करके आप सभी से अर जरू किसेगा फ़र्स्ट कोईशन है गोवा पर सासन करने वाला अंतिम यूरोपी देश कौन सा था हर कोईशन के लिए आपको 5 सेकंड का समय मिलेगा इतने समय में अपना आंसर आप से नीचे कमेंड बॉक्स में बता सकते हैं आने था एक कॉपी में नोट कर सकते हैं दिखिए आप से को बताते हैं जो कोईशन को आप से नोट कर लेते हैं ये लिख देते कई पी वो कोईश पर सासन करने वाला अंतिम यूरोपय देश कौन्सा था फ्रेड। देखे गोवा पर सासन करने वाला अंतिम यूरोपय देश जोता फ्रेड। वो था पुर्तिगाल. अप्शन मसीर 8 आंसर हैंगे इस से सम्मानित एक दो प्रशन पूछ जाते हैं गोवा को पुर्तगालियों ने मुक्त कब किया था तो यह क्या था उन्हें 161 इसवी में याद रखी आप सभी और इस पे अधिकार कब क्या था 1510 इसवी में क्या था गोवा के सासक्ति पादिल सा उसको हरा के 1510 में गोवा पर अधिकार कर लिया था और एक दो कोशन पूछ जाते हैं कि सबसे पहले पूर्तगाली कोन आये थे तो वासपूर्ट डिगामा 1498 इसवी में आये थे और पहली बार इसने बारत और यूरोप की भी समूंदरी मारगों की खोज भी की तो याद रखे गए इसे अबगी कोशन जो की पेपर में पूच जाती अक्सर अगला कोशन है भारत में फ्रांसी सी उपनी बेस की राजधानी क्या थी फ्रेंग ए right answer एंगे पांडू चेरी फिर पांडू चेरी जो थी वो फ्रांसिस से उपनी बेस की राजदानी थी option में ए correct answer एंगे और बरतमान में पांडू चेरी जो फिर वो एक केंदर सासित परदे से अगला question दिखे सत्य सौधक समाज किसके दुरा अस्थापित किया गया था चलब question में त्रीक लिए आपसे right answer बताएँगे सत्य सौधक समाज किसके दुरा अस्थापित किया गया था, कई बार ये question आपको बताऊंगे practice rate में, चलब lemon 然後 JI what आंसर क्या होगा तो फिर आपसे को बताओंगे सत्य सुवदक समाज के संस्थापक जो थे जो तीबा फूले थे और भी रेट आंसरेंगे इसने 1873 में इसके अस्थापना काँ पे की थी महराष्ट में महराष्ट में इसके अस्थापना की थी जो तीबा फूले ने अगला कोशन दिखे निमलेकित मैंसे कौन 1857 के पहले 177 आउंदोला से संबंदित नहीं था बेगाम हजरत माल 177 आउंदोला से संबंदित है कुवेर सिंग भी है मौल भी अहम दुल्ला ये भी संबंदित है जबकि उद्दम सिंग संबंदित नहीं है अफ्शन मसी राइट आंसरेंगे फ्रेंड दिखे फ्रेंड उद्दम सिंग जो थे ये गदर पार्टी से संबंदित भारती है करांती कारी थे और इसे सहीद ए आजम सरदार उदम सिंग भी कहा जाता है तो याद रखेंगे आपसे भी आफ्शन मसी राइट आंसर हैंगे आगला कोईशन है राम क्रिशन मिशन के अस्थापना किस ने की थी फ्रेंड चले कोईशन फाइब के लिए राइट आंसर बताएंगे आपसे को बताओंगे राम क्रिश्न मिशन के अस्थापना की थी? जे बिलकुल की थी? स्वामी बेवेका नंद ने कब की थी? 1 माई 1897 को 1 माई 1857 को स्वामी बेवेका नंद ने राम क्रिश्न मिशन के अस्थापना की थी दिखे राम क्रिश्न मिशन जो इफेंड ये हिंदु धार्मिक और अध्यात्मिक संगठन है अगला कोशन दिखे जल्या वाला भाग हत्याकान से पहले कौन सी मातपुर्ण घटना हुई थी डिरेट आंचरेंगे रोलेक्ट अधिनियम वेवस्थापन ओफ्चन में डिरेट आंचरेंगे जल्या वाला भाग से पहले ये गटी तुआ था तेके जल्या वाला भाग हत्याकान तेरा अप्रिल उनेश को अमरीश सहर में हुआ था याद रखेगा आप सभी और श्योक अंदरल की सुरवात उनेश सो बीस में किया गया था अगला कोशन है स्वामी विवेका नंदने शिकांगों में आयोजित धर्म संसद में किस वर्ष भाग लिया था फ्रेण 1893 इस्वी में लिया था ओफ्शन मसी रेट आंचरेंगे याद रखेगा कब लिया था 1893 इस्वी में अगला कोशन दिखे सिपाई विद्रो कहां से शुरू हुआ तो फ्रेण आपचे को बताओंगे सिपाई विद्रो की जो शुरूबाद हुई थी वो कहां से हुई थी मेरट से कब 10 मई को 10 मई 1857 से सिपाई विद्रो की शुरूबाद हुई थी और ये दिल्ली तक फैला था अगला कोश्चन है 1857 के विद्रो की विफलता का सबसे महत्पूर्ण कारण क्या था विद्रोई के बीच अनुसासन का अभाव आधुनिक खत्यार की कमी विद्रोई और संग के बीच समनिभिय की कमी ये सबी क्या था वो 1857 की विफलता का मुख कारण था option में d rate answering अगला question दिखे मात्मा गांदी ने भारत छोड़ा ओंदरन कि शुरू किया था 8 अगस्त 1942 को महत्मा गांदी ने भारत छोड़ा ओंदरन कि शुरूबात कि थी और इसी में एक नारा द्या करो मरो का नारा आगला कोर्शन दिखे, नेमलकित मैं से कौन सी साइट दिली में इस्तित नहीं है बुलंदर वाजा जो हैं, यह दिली में नहीं स्तित हैं, जबकि यह आगरा के फतिपूर सिक्री में है ये अकवर के दोबरा बनबाया गया था गुझराद बिजय के उपलक्ष में बुलन दरवाजा का निर्मान करवाजा जो की सबसे उचाद दरवाजा है बीस्व का किसे निर्मान करवाजा था अकवर ने याद रखेगा आप सभी राजपत कितुब मिनार लाल किला ये सभी कहां पे हैं वो दिल्ली में हैं आगरा में भी लाल किला हैं जिसका निर्मान अकवर ने करवाया था दिल्ली की लाल किले का निर्मान जो है वो साजहां के दूरा करवाया गया था अगला कोशन दिखें सिंदु घाटी सवेता के लो करता जो थे फ्रेंड वो जौन मार्सल थे अगला कोईशन दिखे हडपा किस सहर में चूडियों का परमान मिलता है अगला कोईशन है हडपा के किस सहर में चूडियों का परमान मिलता है फ्रेंड तो यह मिलता है काली बंगन से एरेट आंसरेंगी देखे हडपा से वेता की ख पर्ताप और अकवर किस एनल के खिलाप लड़ी गई थी। तो ये लड़ाई थी फिरें हल्दी गाटी का लड़ाई। अप्शन में सी राइट आंसरेंगे हल्दी गाटी का यूद था और ये यूद 1566 में हुआ था। कि नमलकित में से किस अस्थान पर पाया गया था फ्रेंड। तो ये पाया गया है लोथल में। आफ्शन में भी रेट आंसरेंगे। कोर्शन के लिए रहें। देखें लोथल जो है फ्रेंड वो गुजरात में लोथल के खोज करता थे रंगनातरों और ये भोगवा नदी के तड़ पर इस्थी थे हैं। अगला कोर्शन है डैस को वास्तुकार राजा कहा जाता है क्योंकि उसके सासन काल में दुनिया ने मुगल समराज की कला और संस्कीती का एक ओदूइतिये विकास देखा। तो ये कहा जाता है साजहा को एरेट आंसरेंगे। देखेंड साजहा ये जहांगिर का पूत्र था और इसका बचपन का नाम जो था वो खुर रहा हम था याद रखेंगे आप सभी। अगला कोर्शन देखें। इत्यासी काल में पहले युग काल को क्या कहा जाता है? तो इसे हम सभी पूरा पासान युग कहते हैं। उफशन में A. राइट आंसर नेंगे याद रखेंगे आप सभी। पूरा पासान युग कहा जाता है इसे। अगला कोर्शन देखें। मनसभदारी परनाली का परिच यसर होता बहकर को और सबसे महांतम स्सासक माना जाता है अगला पुस्छी नहीं भारत की जाती तो यह बनाई गई यह आ जो और अगला कोसिशन दिखें बिहार में 287 की बिद्रों का नियत्र रित्फ पर किसने क्या था फ्रेंड चले आप से बताएंगे इस पोसिशन का राइंट आंसर क्या होगा आप से चोबिल्कुल पताऊंगे बिहार में आटरों संतावन की विद्रों का नयत्रित वो किस ने किया था जे बिल्कुल किस ने किया था कूबेर सिंग ने किया था option मसी रेट आंसरेंगे याद रखेगा आप सभी अगला question दिखे नेमलिकित में से कौन एक मोरको यात्री था 24 सदावदी के दरां दिल्ले संतलत के दरवार में आया था तो ये यात्री था इबोन बतुता फिरण इबोन बतुता जो है ये मोरको की यात्री थी मोरको की राने-वाले थी जो कि मौहमद बिन तुगलक के सासन काल में भारत आयो उबे थी और ये आयते 1334 इस्वी में याद रखेगा आप सभी अगला कोश्चन है पर्षित चीनी तिर्थी यात्री फाहयान डैस के सासन काल में भारत का दोरा किया बीरेट आंसरेंगे चंद्रगुप्त दूतिये के समय में दिखे फ्रेंट चंद्रगुप्त दूतिये के समय में चीनी यात्री फाहयान भारत आये हुए थी अगला कोश्चन दिखे दक्षिन भारत में वैशनप भाक्ती संतों को क्या कहा जाता है तो इसे अलुवर कहा जाता है और दक्षिन भारत में वैशनप भाक्ती संतों को अलुवर कहा जाता है आगला कोईशन दिखे, निमलेकित में से कौन सा कथन चमपारन सत्यागरा के संदर में सही है, तो चमपारन सत्यागरा के संदर में जो सही है, आफशन में A, तिन गठिया परनाली के अंतरगत नीली खेती का वी सही था, आफशन में A, राइट आंसर हो जाएंगी, तिन गठि अगरा मात्मा गांदी के जो दरा 1917 में चलाया गया था ओप्शन में सी राइट आंसर हो जाएंगे यह किरिशी सरसंब्दी थे चंपारं सत्यगरा अगला पोश्चन दिखे निमलेकित में से कौन भविसी में आने बाला बुद्ध है बीरेट आंसर जाएंगे मैत्रिये मैत्रिये जो फिर्ण यह भविसी में आने बाला बुद्ध है याद रखेगा आप सभी मैत्रिये का मतलब जो होता है वो भविसी का बुद्ध होता है याद रखेगा आप सभी देखे बहात धर्म के संस्तापक जो थे वो गौतम अगला कोशन देखें किसके अधीन चौत्य बोध परिशत का आयोजन हुआ तो देखे चतूरत्र भोज सेंगीती का जो आईजयन हुआथा वो कनिक से सासनकाल में इसविकी पर्थम सताबदी में हुआथा कहाँ पर कुंडल बन में हुआ था यादर के कुंडल गराम में और इसी के सासनकाल में बॉत दर्म दो भाग में व्यवाजित हो चुकेती एक हि अस्थान को जाना जाता है तो इसे महाभी निसकर्मन का जाता है याद रखीगा आप सभी जब सिधार्थ जो है कि घर को त्याक कर सत्त की खोज करने के लिए निकला और उसके बाद ज्यान की प्राप्ति होने के बाद बहुत धर्मे इसे महाभीनिस कर्मन का गया था और पर्थम उब्देश जो दिया था सारनात में उसे बहुत धर्म चक्र परिवर्तन का गया था जब गौतम भूत का मिर्ति हुआ तो उसके बाद बहुत धर्मे उसे महापरी निर्वान का गया था रखेगा पतप कान वा था नेपाल के लुमनी वन में हुआ था आगला कोशन देखें ब्रिटीज्ज भारत में संपरदाइक पत लिए नेमले कित में से कौन सा कारिपरदान किया गया है तो ये क्या गया है मिन्टो मैरले सुधार उनेश सो उनेश की द्वरा ओफिसम अभी राइट आंसर रहेंगे याद रखेगा आप सभी आगला कोशन ने गांधी जी को चमपारन किस ने आमंतरित किया था तो ये क्या था राजकुमार सुलक ने गांधी जी को चमपारन आमंतरित किया था याद रखेगा चमपारन सत्यगरा 1917 में हुआ था जो की किसान अंदोलन से सम्बंदी थे जिसे तिन गठिया भी कहा जाता है याद रखेगा हम सभी तो चलिए आज किस क्लास में हम सभी अगर आज के क्लास अच्छा लगा है तो क्लास को लाइक कि जिगा और अपने दोस्तों में से जरूर शेयर कि जिगा आप सभी